नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं नमक से जुड़ी हुई कुछ जानकारी आपके लिए लेकर आई हूँ। नमक से इतनी जल्दी लोग अमीर कैसे हो जाते हैं। फ्रेंड्स, अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। फ्रेंड्स, तो चलिए हम नमक के बारे में कुछ बातें कर लेते हैं। नमक से लोग इतनी जल्दी अमीर कैसे बन जाते हैं? नमक नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट करके सकारात्मक ऊर्जा को अपनी ओर आकर्षित करता है। तंत्र शास्त्र के अनुसार अगर नमक का कुछ नियम के साथ प्रयोग किया जाए तो ये रातों रात अमीर बना देता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नमक को चंद्रमा और शुक्र का प्रतिनिधि माना जाता है। नमक को यदि आप किसी स्टील या लोहे के बर्तन में रखते हैं तो यह चंद्र और शनि का मेल हो जाता है, जिससे कि बहुत ही घातक होता है और हमें बहुत नुकसान पहुंचाता है। तो यह रोग और शोक का कारक बनता है। नमक को किसी प्लास्टिक के पात्र में भी नहीं रखना चाहिए। नमक को हमेशा कांच के बर्तन में ही रखना चाहिए, यह बुरा असर नहीं देता है। यदि आपको कोई व्यक्ति पसंद नहीं है, उसका नमक न खाएं, बिल्कुल भी उसका नमक नहीं खाना चाहिए, या किसी पापी पुरुष के यहाँ का भी नमक नहीं खाना चाहिए। और यदि आपका किसी व्यक्ति के साथ दुश्मनी है तो उसका भी नमक नहीं खाना चाहिए, क्योंकि उसकी सारी परेशानियाँ हमारे जीवन में होने लगती हैं। हर कहीं कहीं ना कहीं उसके जो भी तकलीफ़ होते हैं हमारे जीवन में आने लगती हैं। तो इस तरह से आप किसी का नमक या नमकीन न खाएं, इस बात का हमेशा ध्यान रखें। मजबूरी या दबाव में भी किसी का नमक न खाएं, इससे आपका बड़ा नुकसान होगा। नमक उसी का खाइए जिसके संस्कार अच्छे हो, जिसके धर्म और आचरण अच्छे हो, जो धर्म का काम करता हो, वरना नमक किसी का न खाएं। नमक और कांच दोनों ही राहु का कारक माना जाता है, इसलिए आप नमक को कांच की प्याली में भरकर शौचालय में या स्नान घर में रखेंगे तो वहाँ से निगेटिव एनर्जी समाप्त हो जाती है, क्योंकि राहु का ज़्यादा दुष्प्रभाव बाथरूम में ही होता है। इसके अलावा इस उपाय से वहाँ के कीटाणु भी नष्ट हो जाते हैं और बुरी शक्तियाँ भी दूर हो जाती हैं। हर महीने नमक बदल देना चाहिए और पुराने नमक को फेंक देना चाहिए, इससे बहुत लाभ होता है। अगर नमक घर में ना रखें तो आप बहुत परेशानी में आ सकते हैं। कभी भी घर में अगर पोछा लगाएं तो पोछा लगाते समय नमक के पानी में एक चुटकी नमक मिलाकर हफ्ते में दो बार ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा आती है। और कहा जाता है कि घर में नमक वाला पोछा लगाने से शीघ्र ही धन की परेशानी ख़त्म हो जाती है और आपको कर्ज से भी मुक्ति मिलती है।
नमक का गिरना भी अच्छा नहीं माना जाता है, इसका गिरना अशुभ माना गया है। नमक को गिराने से चंद्रमा और शुक्र दोनों कमज़ोर हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिए। नमक को कभी भी किसी व्यक्ति को अपने सीधे हाथ से नहीं देना चाहिए। कहते हैं कि सीधे हाथ से नमक देने से एक दूसरे में लड़ाई हो जाती है। तो इस बात का ध्यान रखें कि कभी भी नमक किसी को अपने सीधे हाथ से न दें। रात को सोने से पहले हाथ और पैर को नमक वाले पानी से धोकर सोने से नींद अच्छी आती है। साथ ही राहु केतु का दुष्प्रभाव भी खत्म हो जाता है और दरिद्रता भी दूर होती है ऐसा करने से। और घर में बरकत के लिए नमक को कांच की प्याली में भरकर उसे चार पांच लौंग डाल दें। ऐसा करने से घर में माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और उनकी कृपा बनी रहती है और धन में दिन दुनी रात चौगुनी बरकत होती रहती है। कभी-कभी व्यक्ति बीमार हो जाते हैं या किसी की बुरी नज़र लग जाती है तो एक चुटकी नमक लेकर उसके सिर से सात बार फिराएं और फिर उसे बेसिन में धो दें। थोड़ी देर के बाद ही आप देखेंगे कि बुरी नज़र उतर जाएगी और तबीयत में भी सुधार होने लगेगा। पति पत्नी में अगर झगड़ा होता है, घर में तनाव रहता है, तो ये नमक का उपाय बहुत आजमा करके देखिए, बहुत कारगर है। एक कांच की कटोरी ले लीजिए या कांच का गिलास और उसमें सेंधा नमक डाल करके अपने बेडरूम में रख दीजिए। ऐसा करने से बेडरूम की नकारात्मक ऊर्जा खत्म हो जाती है और अपने बेडरूम में रख देने से पति पत्नी में प्रेम भी बढ़ता है और नकारात्मक ऊर्जा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स, ये नमक का बहुत ही कारगर उपाय है, आप इसे ज़रूर आजमाएं। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। इसी तरह से हम नई नई वीडियो के साथ मिलते रहेंगे।